असलाम अलेकुम गाइज दिस इस मीशा देफ रॉम माइक्रोदेब एंड आई होप यूगाइज आज की वीडियो में आपको बताऊंगा टॉप 5 बेस्ट लैप टॉप अंडर दे रेंज फिफ्टी थाउद अगर आप भी एक लैप्टॉप ढूंड रहें और आपकी रेंज काफी सेर्च की है और उसके बाद आपको लैप्टॉप बताऊंगा वह काफी अच्छे होने वाले हैं तो वीडियो का एंड तक दूरूर देखना आपको सब समझा जाएगा तो यार अगर से पहले चैनल पे नहीं चैनल को सबस्क्राइब और बैल आइकन की प्रेस कर लें तक के जो भी मेरे नहीं वीडियो हो उसका नाटिफिकेशन आपको सबसे पहले मेल जाए तो भी बगार टाम वेस्ट किये वीडियो का स्टार्ट करते हैं तो हमारी लिस्ट में जो फिफ्ट नंबर पे लैप्टॉप आता है वह लिनोवो की तरफ से आप जानते होंगे लि तो फॉर्टी थाउजन तो भी घबराना नहीं स्पैसिकेशन नहीं बता रहूं तो यह अगर हम इसकी स्पेक्स की बात करें तो यह आपको यहां पे आपको इंटल को राइफ प्रोसेसर देखने को मिल जाता है फिफ जेनरेशन के साथ और बाकी है अगर हम इसका क्लॉक र प्रेम देखने को में डिडियार 3 डिडियार 4 नहीं है तो वह थोड़ी डिसपॉइंट सी बात है और बाकी आपको यह आपको फाइफ अंडर्ड जीपी हार्डेस देखने को मिल जाती है अगर आपको हार्डेस भी घुजरा करना पड़ेगा अगर बाकी अगर हम एक्स्ट है और बाकी अगर हम बात करें दूसरा और स्पेसिफिकेशन कुछ की तो यह आप पर आपको 15.6 इंचिस की स्क्रीन देखने को मेल जाती है 720p की वह थोड़ी डिसपॉइंटिंग सी है क्योंके प्राइस भी आप देख रहे हैं के तक्रीपन है 40,000 के राउंड अबाड तो रेजलुशन तोड़ी कम है 1080p होनी चाहिती बट चलें कोई नहीं तो हमारी लिस्ट में जायर जो आता है फूर्थ नमबर पर लैपटॉप वह है जी आपका HP की तरफ से HP प्रो बुक है वह 450 G2 यहार आज दो आप जानती होंगे यह काफी पुराना लैपटॉप है बट यह यह मशीन काफी पारफुल है तो मैं सोचा इसको भी इस लिस्ट में इंक्लूड का रही दें तो यहार अगर हम इसकी कुछ स्पैसिफिकेशन की बात करें तो यहां इसका प्रोसेसर है वह इंटल काई है को राइथरी और बाकी अगर हम बात कर रहे हैं इसका राम रोम की यहां पर आपके यहां पर फॉर जी बी राम देखने को मिल रही है और बाकी अगर हम बात कर रहे हैं इसकी रॉम की तो फाइफंडर जी भी हार्ड आप को देखने को मिल जाती है और फिफ्टीन कर दीना करें भी उठागर लेकर जा सकते हैं स्टूड़न्ट के लिए काफी अच्छा है और आफिक्स वर के लिए भी आप यूज कर सकते हैं अल्दो अच्छा लैपटॉप है काफी और बाकी अगर हम बात करें कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के तयार यहां पर आपको डॉल् आपके यह ब्लैक कलार इसका ग्राफिक आट की बात करें हैं यहां पर आपको इंटल का ग्राफिक आड कर देखने को मिल लेता है 55100 को यह बिल्ट एन ही जो इसका आता है वही है आपक्स्टरनल लग-लग से नहीं लगवा सकते हैं और जो पिछला लैप्तॉप सा लिनोव तो उसमें भी यही वहला इंटल का लैपटॉप इंटल ग्राफिक आड देखने को मिले तो नॉर्मल इतना कोई अच्छा नहीं है तो यह हमाई लिस्ट में तीसरे नमर पर लैपटॉप आता है और वह काफी हमदे का है क्यूंकि यह गेमिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं को और उस लैपटॉप का नाम है एसर की तरफ से वह एसर इसपायर इफाइफ है लैपटॉप का नाम और यह लैपटॉप काफी मदे का है और अगर हम इसकी प्रैस की बात करें तो यह आपको तक्रीबन मिल जाता है फॉर्टी थाउदन के राउंड अबाउट फॉर्टी यहां पर आपको तुपाइंट वूश्ट तक नंबर ओफ साइकल को फ्रिक्वेंसी डेट वापको देखने को मिल जाता है तो वह काफी अच्छा है उदर से प्रॉब्लम यह उससाइड से और बाकी अगर हम इसकी रैम रॉम की बात करें तो यहां पर आपको रैम थोड़ी डिसपॉइंट है क्योंकि यहां पर आपको 4GB RAM देखने को मिल जाती है DDR3 और यहां पर हम बात करें हार्डिस की तो वह 1TB हार्डिस देखने को मिल जाती है यह आप पर डिपैंट करता है आप कम भी करवा सकते है और बाकी यहां अगर हम बात करें जो इसका मेन हाइलाइट फीचर है वह से ग्राफिक कार्ड है क्योंकि यहां पर आपको 2GB को नवीडिया ग्राफिक कार्ड देखने को मिल जाता है बिल्ट इन जो कि आपको लगावात ऐसी के साथ तो यह आप गेमिंग भी कर सकते हैं अगर आप गेमर हैं तो यह लैप्टोप आपके लिए फाइफ यह लैप्ट आफ काफी मजए का इसकी सब्सक्राइब तो मतायता हूं क्योंकि यह को राइफ इंटल का प्रसेसर है और जो इसके क्लॉक रेट है वह सेम एडिट इस एसर जैसा है सरस्पाइर फाइफ जैसा 2.2 गीगाहर्ट सब्सक्राइब 2.7 गीगाहर्ट सब्स है और यहां भी आपको वन टाराबाइट हाट देखने को मिल जाती है और 15.6 इसकी स्क्रीन है और बाकी यार परफॉर्मस इस लैप्टॉप काफी अच्छी है और में जो इसका सबसे मज़े की चीज़ है वो इसकी बिल्ड क्वालिटी है बिल्ड क्वालिटी काफी इसकी लिनोगो की है तक रिबन आपको यह 43-45,000 का इसलिए देखने को मिल जाता है मार्कीट में और यह इतने में मिल जागर आपको क्वालिटी के इच्छी काफी आप चेक आउट काल दीजेगा तर जो हमाई लिस्ट में फर्स नंबर पे लैप्टॉप आता है सोचो क्या होगा यार जो हमाई लिस्ट में फर्स नंबर पे लैप्टॉप आता है ना वो है जी हमारा अपना लैप्टॉप एच्पी डीड बुकेट 40 G3 तो अब आप क्या रहे होंगा यार इसका अपना लैप्टॉप इसलिए इसने इंक्लूट कर दिये फर्स पे बिल्कुल इसकी वजा यह नहीं है उसकी वजा यह है कि यार इसको मैंने काफी पर्सनली यूज किया मैं इसके तकरीबन कोई दो एक रिवीव भी अपनोट कर चुका हूं तो वह भी आपने जैक आउट नहीं की तो इसका लिंक आई बटन में है उपर आप आप है जैक आउट कर लीजेगा और बाकी में डिस्क्रिप्शनें भी डाल दूँगा तो यार यह लैप्टॉप काफी बीस्ट है यार इस पर मैंने जीटिया फाइफ रैं की है इससे पहले हमको स्पैसिफिकेशन बताए तो यार इसकी यार जीबी रैम है डीडियार 4 और मैंने इस एक्स्टेंड कर वाग सब्सक्राइब की SSD मैंने खुछ डलवाई भी है यार उससे जो इसका बूट अप टैम है काफी फास्ट हो गया तो इस वाज़े से काफी मज़ा आता यूज़ करने में और बाकी अगर हम बात करें जनरेशन के सिक्स जनरेशन है इंटल कोर आई 5 है और बाकी यार 64 बिट आ सब्सक्राइब काफी मज़े कैसे लिए मैं इसको का फस पर शामिल करें यह मेरे अपड़ाब यह यह आप देख लें यह लैपटॉप है यह इसके मैं दो रिवियों भी अप्लोट कर देख लें आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा यह लैपटॉप काफी मज़े है तो यह आप चेक आउट कर लीजेगा इसके अगर हम प्रैस की बात कि प्रैस की काफी मज़े की है उसका बेस वेलियंट आता ना वह आपको तकरीपन फॉर्टी थाउदन के देखने को मिल जाता है तो अब पिछले सारी लैपटॉप से कंपेर करें स्पेसिफिकेशन वा पर टेर परफॉर्मस काफी इसकी बीस्ट है क्योंके मैं इसके परस्टनली यूज़ कर रहा हूँ यतना इससे मैंने लोड डाला ना किसी नहीं डाला तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ तो यह आप चुक्त कर लीगेगा तो बाकी यार खुश है एक्स्टा फ मतलब के लैपटॉप के बारे में उसके बाद और किसी टाइप की तो मुझे कमेंड सेखें में दुरू बताएं और आई होप क्या कोई यूडियो अच्छी लगया होगी तो उससे पहले अगर चैनल पर नहीं है चैनल के सब्सक्राइब कर लें और बहलेकर प्रेस कर लें क मैं सीविड़ लाता हूं तो थैंक्स फर वॉचिंग नेक्ट वीडम मिलते हैं अपना ख्याल रखिएगा अलाहाफिज